पड़े होगे छोटे लाज कहां से आए, रोटी होगे ब्रेंड ताकत कहां से आए, फूल होगे प्लास्टिक के खुस्बू कहां से आए, चैरा होगे मेकप का रूप कहां से आए, सिक्षक होगे टूशन के विद्या कहां से आए, बोजन होगे होटल के तंदरुस्ती कहां से प्रोग्राम होगे केवल के, संसकार कहां से आए, आदमी होगे पैसे गे, दया कहां से आए, दंदे होगे हाई-फाई, बरकत कहां से आए, ताले होगे पासवर्ड, सेफटी कहां से आए, बगत होगे स्वार्थी, बगवान कहां से आए, इस्तेदार होगे वाटसप पे, मिल मंदिर के बाहर लिखा हुआ एक खूपशुरत सच अगर उपवास करके भगवान खुश होता तो इस दुनिया में बहुत दिनों तक खाली पेट रहने वाला विखारी सबसे सोखी इंसान होता उपवास अनका नहीं विचारों का करें इंसान खुद की नजर में सही होना चाह इसलिए इस बात का ध्यान रखो कि समय और सिठती कभी भी बदल नहीं सकती इसलिए कभी किसी का मान मत करो तुम सकती साली हो सकते हो पर समय तुमसे भी सकती साली है एक पेड़ से लाखों माचिस की तिलिया बनाई जा सकती है पर एक माचिस के तिली से लाखों पेड़ भी जलाई जा सकते हैं। रूप दिया है मोर को तो इच्छा चीन लिए। इच्छा दि इंसान को तो शंतोच चीन लिए। और संतोच द्या संत को तो संसार चेल लिया मत कर कभी भी गुरूर अपने आप पे एए इंसान बगवान ने तेरे और मेरे जैसे कितनों को मिट्टी से बना कर मिट्टे में मिला दिया इंसान दुनिया में तीन चीजों के लिए मेहनत करता है मेरा नाम मुच्छा हो मेरा लिवाज अच्छा हो मेरा मकान इंशान जीवन की कड़वी सचाई जिसे समझना ही नहीं चाते ये चंद बंगतिया जिसने मोठी को अधार को नगती है एक पत्थर सिरफ एक बार मंदिर जाता है और भगवान बन जाता है इंसान मेर्न उजबने करते एप प्थक को बलण दिलिए अपूर त्याग देती है और वहीं बेटा एक सुन्दर बीवी के लिए अपनी मा को त्याग देता है तैरी नाइस लाइन जीवन में हर जगे हम जीत चाहते हैं सिरफ फुल वाली की दुकान ऐसी होती है जहां हम कहते हैं कि आमें हार चाहिए यह जिन्दकी जैसी भी है बस एक बार ही मिलती है यह समस जरूर सब तक बेजना यह समस मैंने पूरे दिन की मेहनत से बनाया है थैंक यू कि जए यह जब दून कि प्रूर कैज्ग प्रो बार में हाया है